लोटस सायग विदा इंडिया में आपका फिर्चे स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधी आज मैं आपको बीटी टिप्स को बारें बात करूँगा ग्रीन टी से आपकी सिहत को कई फाइदे मिलते हैं ग्रीन टी पीने से आप अपने बजन को कंट्रोल कर सकते हैं साथ ही इससे पाचेंग के लिए भी बहतर होती है ग्रीन टी पीने वालों को हट समंदी समस्यां होने का खत्रा भी कम होता है इतने फाइदों के अलाबा ग्रीन टी से आप अपने तवचा समंदी समस्यां को भी दूर कर सकते हैं ग्रीन टी का पैक में औसीधी गुड़ होते हैं जो आपकी तोचा से जाया, कालापन, ब्लेक हैट्स को दूर करने का काम करते हैं इसमें बिटामिन B, बिटामिन B12, पॉलिफेनोल, बिटामिन K, अन बिटामिन पाए जाते हैं साथ ही ग्रीन टी के Antioxidant और Antibacterial गुड़ तोचा की समस्या को दूर करने में सायक होते हैं इसके नेमित उपयोग से तोचा में निखार आता हैं और ब्लेक हैट्स से मुक्ति मिलते हैं ग्रीन टी के मास्क के माक्स से ब्लेक हैड को हटाने और इस पैक को बनाने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं तो ग्रीन टी मास्क से ब्लेक हैड हटाने का दूर करने का उपाय तो कैसे हैं आपको बता रहा हूं ग्रीन टी मास्क से आप ब्लेक एट को असानी से दूर कर सकते हैं, इस पैक से तोचा में होने वाले पाइदे भी आपको बता रहों, ग्रीन टी के मास्के तोचा का एक्ष्ट्रा ऑइल बैलेंस होता है, साथ ही इसमें तोचा का प्राक्टिक तेल का स्रावित संतुलित होता ह हैं चेरे पर तेल का तेल की बज़े से नाकबा चिन के पास गंदी की जम्मा होने से ब्लेक हैट्स हो जाते हैं लेकिन ग्रीन टी के पैक से ऑईल को बैलेंस कर आप ब्लेक हैट्स की समस्या को दूर कर सकते हैं ग्रीन टी से मास्क से आप तोचा को एक्सफोलियेट कर सकते हैं एक्सफोलियेट करने से नाकबा चेरे पर जम्मा होने वाले ब्लेक हैट्स आसानी से साफ हो जाते हैं पोर्स साफ होने से तोचा में ऑक्सीजन की मातरा बढ़ती है और उसमें निखार आने रखता है ग्रीन टी का मास्क से मौजूद एंटी ऑक्सिडेंट गुड तोचा की गहराई से पोसर कर सकता है पोर्स को पोसर मिलने से ब्लेक हैट्स की समस्य से छुटकारा मिलता है इस पैक को आप सप्ता में दो बार यूज कर सकते हैं ब्लेक हैट्स को दूर करने के लिए ग्रीनटी मास्क कैसे त्यार करें मुहास और ब्लेक हाच को दूर करने के लिए ग्रीन टी मास्क बनाने का तरीका मैं दो को बता रहा हूं इसके लिए आप दो से तीन ग्रीन टी बैग लें इसके लिए आप एक और्गनिक ग्रीन टी का उप्योग करें ग्रीन टी के बैग को खोलें इसकी पत्तियों को एक बाउल में डालें इसके बाद इस बाउल में करीब दो चम्मच फ्रेस एलोगराया का जेल मिलाएं साथ ही करीब आदा चम्मच सहर भी मास्क में मिला ले सबी को अच्छी तरह से मिला ले इसके बाद चेरे को साफ करें इस पैक को चेरे पर एक लेयर की तरह लगाएं करीब 20 से 30 मिनट पैक को लगाने के बाद जब मास्क हलका सूख जाए तो इसे रगरते हुए चेरे से हटाएं इससे आपके बलेक हैट्स दूर हो जाएंगे इसके बाद आप चेरे को नर्मल पानी से धोलें तो यह था हमारे वीडियो आपको कैसा लगा कमेंटर के बताएं और चैनल को सब्क्राइब करें और बेल आइकोन की घंटिया बजा दे जिससे हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिले धन्यवाद